देखो भाई लोग, अगर कोई प्लेयर अच्छा खेलता है तो उसके पीछे तीन चीज़ें मैटर करती है, उसमें से एक है सेंसिटिविटी। अब सेंसिटिविटी मास्टर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आप मास्टर नहीं कर पाते हो तो सामने वाले बंदे आपको ईजिली मार जाएंगे, आप कुछ भी नहीं कर पाओगे, आप बस एम ही लगाते रह जाओगे, पर आपका एम एक्यूरेसी सब कुछ ख़राब रहेगा, कभी सही होने वाला नहीं है। हाँ, वो बात अलग है कि कुछ प्लेयर्स गेम की डिफ़ॉल्ट सेंसिटिविटी पे भी काफ़ी सही खेल जाते हैं। अब कुछ होते हैं जो कि नहीं खेल पाते, जैसे कि मैं मैं गेम की डिफ़ॉल्ट सेंसिटिविटी पे नहीं खेल पाता, मेरे को खुद कस्टमाइज़ करनी पड़ती मेरे अकॉर्डिंग। और काफ़ी भाई लोग मुझसे पूछ रहे थे कि भाई आपकी सेंसिटिविटी क्या है, तो आज वाली वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा मेरी सेंसिटिविटी, और ये भी आपको देखने को मिलेगा कि डिफरेंस क्या है डिफ़ॉल्ट और कस्टमाइज्ड सेंसिटिविटी के बीच में। तो बेसिकली इस वाली वीडियो में दो गेम प्ले हैं, शुरू वाला गेम प्ले खेला गया है गेम की डिफ़ॉल्ट सेंसिटिविटी पे, और जो इसके आगे वाला गेम प्ले आएगा दूसरा वाला, वो खेला जाएगा मेरी कस्टमाइज्ड सेंसिटिविटी पे। और हाँ भाई लोग, ये जो आप पहला गेम प्ले देख रहे हो डिफ़ॉल्ट सेंसिटिविटी पे, तो प्लीज़ इसके बेसिस पे मेरा गेम प्ले जज मत करना। जो लोग भी नए हैं आप लोग दूसरा वाला गेम प्ले देखना जो कि मेरी खुद की सेंसिटिविटी पे खेला गया है ना, फिर ही आप समझ पाओगे किस लेवल का मैं खेल पाता हूँ। ठीक ठाक खेल लेता हूँ यार। अगर अच्छा लगे तो लाइक कर देना वीडियो को और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। फिलहाल उतरता हूँ सेवर्नी और बंदा भी उतरता है। अब यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं कि मैं कैसा फील कर रहा था गेम खेलते टाइम डिफ़ॉल्ट सेंसिटिविटी पे, तो ऐसा लग रहा था जैसे कि मैंने जायरो ऑफ ही कर दिया, क्योंकि मैं 400 जायरो पे खेलता हूँ और ये जो 120 जायरो ये मेरे को ऐसा ही लग रहा था कि जैसे मैं ऑफ करके खेल रहा हूँ। फिलहाल इस बंदे की पेटी बनाता हूँ, सामने एक और बंदा है। अब यहाँ पे इस बंदे को जब मैं उजी से मार रहा था तब मेरे को लेफ्ट में एम लेना था, पर देखा आपने मेरे से एम हुआ ही नहीं, क्योंकि मैं यहाँ पे जायरो से एक्सपेक्ट कर रहा था कि जायरो में हिलाऊंगा तो होगा एम, पर नहीं हुआ, अंगूठे से ही करना पड़ रहा है। ऐसा ही लग रहा है सही में भाई कि मैं जायरो ऑफ करके खेल रहा हूँ। फिलहाल नीचे बोट आता है।
फाइनली जैसे तैसे करके इस बंदे की मैंने पेटी बना दी, शॉटगन थी भाई के पास, अगर ये सही से मार देता मेरा काम खत्म था। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे से एम भी कंट्रोल नहीं हो रहा है, मतलब रिकॉइल कंट्रोल नहीं हो रहा है, बैरल का रिकॉइल हाई है और अपन जायरो से कंट्रोल करते हैं, पर यहाँ पे अंगूठे से करना पड़ा थोड़ा बहुत, तो नहीं हुआ उतना सही से मेरे से। अब यहाँ पे इस बोट को मारा, निकलता हूँ आगे, आता हूँ रोजों यहाँ पे बंदे हैं। तो कैसा लगा आपको ये वाला one v two clutch, comment में जाके प्लीज़ मेरे को बताना। अब देखो मेरे हिसाब से अगर जायरो ऑफ है या फिर कम सेंसिटिविटी है आपकी तो शायद से हेडशॉट लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। जैसे कि यहाँ पे इन बंदों को हेडशॉट लगे और फटाफट इनकी पेटी बन गई। अब यहाँ पे लूट करने के बाद मैं बग्गी लेके जैसे ही इधर आता हूँ तो सामने कुछ और बंदे होते हैं। तो अब जाके मेरी पेटी बन जाती है, क्योंकि मैं डिपेंडेंट रहता हूँ जायरोस्कोप पे। ऐसी सिचुएशंस पे आपने देखा होगा काफ़ी बार यहाँ पे मैंने एम हगा, क्योंकि मैं मिस कर रहा था मेरे जायरोस्कोप को। अगर वो ऑन होता तो मैं यहाँ पे इन बंदों की पेटी बना देता, पर वही है ना भाई कि डिफ़ॉल्ट सेंसिटिविटी पे मैं नहीं खेल पाता। तो अब जो है मैं अपनी कस्टमाइज्ड सेंसिटिविटी सेट करता हूँ और आप एक बार देख लो, जिन लोग को भी चाहिए देना सेंसिटिविटी, तो ये है मेरी अभी की सेंसिटिविटी, तो आप लोग सेट कर सकते हो। iPad 8 जनरेशन है मेरे पास DIVICE. तो देख ली सेंसिटिविटी, क्या सेट भी कर ली, खेल भी लिए। अगर अच्छा खेल पा रहे हो तो यार इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो सारे दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। अब आते अपन दूसरे वाले गेम प्ले पे, जो कि मेरी कस्टमाइज्ड सेंसिटिविटी पे खेला गया है, जिसमें इतनी तबाही होने वाली है ना, क्योंकि आप लोग देखना क्या ही खतरनाक मूवमेंट आएगी और पूरे बंदे ऐसे मारूंगा जैसे कि भाई कुछ है ही नहीं सामने वाले।
Excellent work.
अब यहाँ पे इस बंदे को मार के फटाफट से लूटता हूँ, जाता हूँ कवर में और हील करता हूँ, क्योंकि आसपास और बंदे आ चुके हैं। और अब ऐसा सीन होने वाला है जिसको देखने के बाद मुंह से निकलेगा वाव और कुछ नहीं।
नायक नहीं, खलनायक हूँ मैं।
Excellent work.
तेरे भाई जैसा कोई हार्ड ही नहीं है।
Search for vehicles.
अब पता है यहाँ पे सीन क्या हुआ, जब मैंने पहले बंदे को नॉक किया, छह गोली बची एक में, तो मैंने रिलोड दबाया तो मेरे को लगा रिलोड हो चुकी है, पर भाई असल में वो रिलोड नहीं होती, छह ही गोली बचती है और वो छह गोली मैं दूसरे बंदे पे मारता हूँ पर उतने में रिलोड पे डल जाती है और बंदा मेरे को नॉक कर देता है। पर कोई ना, गुड्डू ने मेरे को बचा लिया। फिलहाल यहाँ पे हम सर्वाइव कर जाते हैं। ये हो जाती छोटी मोटी गलतियाँ, अंदाजे कभी कभार गलत भी हो जाते जैसे कि आगे होंगे, लेकिन उससे पहले अपनी गाड़ी में जो रेडियो है उसको बजा लेते, क्या पता कोई अच्छा गाना चल रहा हो।
तुम ही सोचो जरा क्यों न रोके तुम्हें।
ओहो क्या गाना बज रहा है।
जान जाती है जब उठ के जाते हो तुम।
अब देखो ये वाला बंदा अकेला तो था पर चोट में भी काफ़ी ज़्यादा था, काफ़ी सही भी खेल रहा था वैसे, पर फिर भी मैंने यहाँ पे इनको मार दिया। इसके बाद हम लोग आते हैं यहाँ पे और।
अब ये भाई साहब कहाँ से निकले मेरे को थोड़ा सा भी पता नहीं चला, शायद से ये छोटे से टावर में से निकला होगा ये। और जो भी यहाँ पे इनकी बेटी बना दी, एक बोट आता है उसको भी मारते हैं, और हमने फ्लेयर चलाई थी तो उसको लूट के आगे निकलते हैं।
ले भोसड़ी के बेटे बेटे ओ बेटे मौज कर दी। हाँ मौज कर दी वाह बेटे वाह।
Excellent work.
ये मैंने इस बंदे को मारा और अपना मुंह फेर लिया, ऐसा इसलिए क्योंकि मैंने यहाँ पे गलत अंदाज़ा लगा लिया, वो ये कि मैंने इतनी गोली इस बंदे को मार दी है तो नॉक हो चुका होगा, और एम लेता हूँ दूसरे बंदे पे, पर उतनी देर में पता चलता है बंदा नॉक हुआ ही नहीं। जब वापस उस पर एम लेने जाता हूँ बंदा नॉक कर देता है। गुड्डू की गन शायद सिंगल पे थी तो यहाँ पे पेटी बन जाती है। तो चलो कोई ना, ऐसे अंदाजे कभी कभार गलत हो जाते हैं, तो अगली बार से गोलियां तब तक चलाऊंगा जब तक पेटी ना बन जाए बंदों की। फिलहाल आज का गेम प्ले यहीं तक। अगर आपको ये इग्नोर मारना, लास्ट वाली जो भी बकचोदी हुई इसको इग्नोर मार के पूरा गेम प्ले देखना, कैसा लगा आपको बताना comment में। अगर अच्छी लगी वीडियो लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, और INSTAGRAM पर फॉलो, डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन कर लो, दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो चलो मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखना। लव you all, जय हिंद, जय भारत, जय श्री महाकाल।